उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्नलिखित सीखने में सक्षम हो जाएँगे। कृषि के प्रकारों का वर्णन करना, कृषि पद्धति को परिभाषित करना और भारत में उगाई जाने वाली प्रमुख फ़सलों की व्याख्या करना। खाद्य फ़सलों, अन्य खाद्यान्नों और गैर खाद्य फ़सलों की व्याख्या करना। भारत में प्रौद्योगिकीय और संस्थागत सुधारों की व्याख्या करना। खाद्य सुरक्षा को परिभाषित करना। कृषि के प्रकार। कृषि ग्रामीणों और ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों के लिए धन अर्जन के सबसे सामान्य स्रोतों में से एक है। इस गतिविधि के द्वारा लोगों को भोजन मिलता है, जो उनके अस्तित्वों के लिए बहुत आवश्यक है। कृषि से हमें न केवल खाद्यान्न, बल्कि विभिन्न उत्पादों, कुछ कच्चे माल भी प्राप्त होते हैं। विकसित हुई नई प्रौद्योगिकियों, सामाजिक सांस्कृतिक प्रथाओं और भौतिक पर्यावरण के लक्षण जैसे विभिन्न मापदंडों के अनुसार, समय के अनुसार कृषि के प्रकारों में परिवर्तन हुए हैं। भारत में विभिन्न कृषि प्रणालियाँ प्रचलित हैं। आइए हम उनके बारे में जानते हैं। कृषि का पहला प्रकार प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि है। यह खेती की ऐसी तकनीक है जो आज भी सामान्य रूप से उपयोग की जाती है और विभिन्न कारकों जैसे मानसून, मृदा के प्रकार एवं उर्वरता एवं अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों पर निर्भर करती है। इस तकनीक में उपयोग किए जाने वाले कृषि औज़ार, लकड़ी के हल, डाव और खुदाई करने वाली छड़ी है। इसे कर्तन और दहन कृषि भी कहा जाता है। इस प्रकार की कृषि में किसान भूखंड को साफ़ करके विभिन्न प्रकार के अनाज एवं खाद्यान्न उगाते हैं। उसके बाद वे अपना स्थान परिवर्तित कर लेते हैं और भूमि के नवीन भूखंड को कृषि के लिए साफ़ करते हैं। यह प्रौद्योगिकी विभिन्न देशों में विभिन्न नामों से प्रयोग की जाती है। यह दी गई सूची देश और विश्व के विभिन्न भागों में कर्तन और दहन तकनीक के विभिन्न नामों को दर्शाती है। कृषि का दूसरे प्रकार गहन निर्वाह कृषि है। इस प्रकार की कृषि में फ़सलों की उच्च उपज प्राप्त करने के लिए सिंचाई के साथ जैव रसायनों और जैव उर्वरकों की उच्च मात्राओं का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ भागों में किया जाता है।
कृषि का तीसरा प्रकार वाणिज्यिक कृषि है। फ़सलों की उच्च उपज प्राप्त करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकियों, उच्च उपज देने वाली बीज की किस्मों, आधुनिक रासायनिक उर्वरकों एवं पीड़क नाशियों का उपयोग किया जाता है। फ़सल का वाणिज्यीकरण अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता है। रोपण विशेष प्रकार की वाणिज्यिक कृषि है, जिसमें बड़े क्षेत्रफल पर ही एक ही फ़सल उगाई जाती है। चाय, कॉफ़ी, केला, रबड़ और गन्ना रोपण फ़सलों के कुछ उदाहरण हैं। शस्य प्रारूप। भारत में तीन फ़सल ऋतुएँ हैं, रबी, खरीफ और जायद। दी गई सूची बीज बोने, फ़सल कटाई, मुख्य फ़सलों एवं उनकी खेती के प्रमुख क्षेत्रों को दर्शाती है। मुख्य फ़सलें विभिन्न जलवायु परिस्थितियों के आधार पर भारत में विभिन्न फ़सलें उगाई जाती हैं। चावल, गेहूँ, मोटे अनाज, दालें, चाय, गन्ना, कपास और तिलहन भारत में उगाई जाने वाली कुछ मुख्य फ़सलें हैं। आइए हम उनमें से कुछ के बारे में विस्तार से जानते हैं। चावल। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश है। यह उच्च तापमान व आर्द्रता और अधिक वर्षा में भली प्रकार होता है। यहाँ दिया गया भारत का मानचित्र प्रमुख चावल उत्पादक क्षेत्रों को दर्शाता है। गेहूँ। यह उत्तर भारत की मुख्य खाद्य फ़सल है। इसे सामान्य वर्षा की आवश्यकता होती है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, बिहार और हरियाणा कुछ प्रमुख गेहूँ उत्पादक राज्य हैं। मोटे अनाज। भारत में बाजरा, ज्वार और रागी प्रमुख मोटे अनाज हैं। वे प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के समृद्ध स्रोत हैं। प्रमुख मोटे अनाज उत्पादक राज्यों को तालिका में दर्शाया गया है। मक्का। यह खरीफ की फ़सल है, जिसे सामान्य तापमान और वर्षा की आवश्यकता होती है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, बिहार और आंध्र प्रदेश कुछ प्रमुख मक्का उत्पादक राज्य हैं। दालें। ये प्रोटीन की प्रमुख स्रोत हैं। वे कम आर्द्रता में जीवित रहती हैं और उनकी कई किस्में होती हैं, जैसे अरहर, मसूर, चना, उड़द और मूंग। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र और कर्नाटक प्रमुख दाल उत्पादक राज्य हैं।
खाद्यान्नों से अतिरिक्त अन्य खाद्य फ़सलें। भारत में खाद्य फ़सलों की विभिन्न किस्में उगाई जाती हैं, जो खाद्यान्न नहीं हैं। गन्ना, तिलहन, चाय, कॉफ़ी, बागवानी फ़सलें खाद्यान्नों के अतिरिक्त अन्य यानी खाद्य फ़सलों के उदाहरण हैं। इसके अतिरिक्त भारत में कुछ गैर खाद्य फ़सलों जैसे रबड़, फाइबर फ़सलों, कपास और जूट की भी खेती की जाती है। आइए हम एक एक करके उनके बारे में जानते हैं। गन्ना। भारत गन्ने का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। यह सामान्य वर्षायुक्त आर्द्र जलवायु की परिस्थितियों में भली प्रकार उगती है। कम वर्षा वाले क्षेत्र में सिंचाई के माध्यम से जल की व्यवस्था की जाती है। गन्ने से चीनी, गुड़, खांडसारी और शीरा जैसे कई कई उत्पाद बनाए जाते हैं। मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक आदि में इसकी खेती की जाती है। तिलहन। कुल बोए जाने वाले भारतीय क्षेत्र का लगभग 12 प्रतिशत भाग विभिन्न प्रकारों के तिलहनों की खेती करने के लिए उपयोग किया जाता है। सरसों, मूंगफली, नारियल, अरंडी, अलसी, सोयाबीन और सूरजमुखी भारत में उगाई जाने वाली मुख्य तिलहन फ़सलें हैं। इन तिलहन फ़सलों में से कुल खेती की लगभग 50 प्रतिशत मूंगफली के लिए की जाती है। मुख्य रूप से इसकी खेती गुजरात, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु आदि में की जाती है। चाय। भारत चाय की खेती करने वाले प्रमुख देशों में से एक है। चाय की झाड़ियाँ ह्यूमस और जीवांश युक्त सुअपवाहित मृदा में भली प्रकार विकसित होती है। वर्ष भर समान रूप से होने वाली वर्षा की बौछारें इसकी कोमल पत्तियों के विकास में सहायक होती हैं। इसकी खेती मुख्य रूप से असम, पश्चिम बंगाल, केरल, मेघालय, हिमाचल प्रदेश, त्रिपुरा, उत्तराखंड और तमिलनाडु आदि में की जाती है। कॉफ़ी। भारत अच्छी गुणवत्ता की कॉफ़ी की खेती के लिए विख्यात है। भारत में इसकी खेती कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल में होती है। आइए अब हम बागवानी फ़सलों के बारे में जानें। भारत विश्व में फलों एवं सब्जियों के सबसे बड़े उत्पादकों एवं निर्यातकों में से एक है।
यहाँ दी गई सूची फलों के नाम और उनकी खेती करने वाले मुख्य राज्यों के नाम दर्शाती है। खाद्य फ़सलों के बाद आइए अब हम अखाद्य फ़सलों के विषय में चर्चा करते हैं। पहली फ़सल रबड़ है। इसका उपयोग विभिन्न उद्योगों में कच्चे माल के रूप में किया जाता है। यह अधिक वर्षा वाले और नम और आर्द्र क्षेत्रों में उगती है। इसकी खेती मुख्य रूप से तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में की जाती है। रेशेदार फ़सलें। चार प्रमुख भारतीय रेशेदार फ़सलें कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम है। आइए हम कपास और जूट के बारे में विस्तार से जानें। कपास। भारत विश्व में कपास का प्रमुख उत्पादक और निर्यातक है। कपास की उच्च उपज के लिए उच्च तापमान और कम वर्षा की आवश्यकता होती है। महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और तमिलनाडु भारत में प्रमुख कपास उत्पादक राज्य हैं। जूट। इस रेशेदार फ़सल को उच्च तापमान और नम परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। इसे सुनहरा रेशा भी कहा जाता है। इसकी खेती मुख्य रूप से बिहार, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में की जाती। प्रौद्योगिकीय और संस्थागत सुधार। कृषि ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के लिए आय के प्रमुख स्रोतों में से एक है। सिंचाई संसाधनों के अभाव के कारण देश के कुछ क्षेत्रों के लोग अभी भी मानसून पर निर्भर हैं। उनके पास आधुनिक उपकरण, तकनीकें, संसाधन और उर्वरक और रसायन नहीं है, इसलिए वे फ़सलों की अच्छी उपज के लिए अभी भी प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर हैं। अधिक जानकारी। भारत में अभी भी 60 प्रतिशत आबादी कृषि क्षेत्र में काम कर रही है और इसके बावजूद देश की अर्थव्यवस्था में समग्र जीडीपी का योगदान बहुत कम है। स्वतंत्रता के बाद कृषि के मानक में सुधार लाने के लिए कई कदम उठाए गए थे। इन चरणों में सामूहिकीकरण, जोतों की चकबंदी, सहकारिता, जमींदारी समाप्त करने को सम्मिलित किया गया था।
भूमि सुधार और पुश्तैनी अधिकार के विषय पर भी सरकार द्वारा 1960 से 1970 के बीच कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए गए थे। बाद में हरित क्रांति एवं श्वेत क्रांति हुई, जिसने भारतीय कृषि की गुणवत्ता एवं मानक को उन्नत किया। 1980 और 1990 के दशकों में व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम आरंभ किया गया था। कृषि की बेहतरी के लिए प्राकृतिक आपदाओं के विरुद्ध फ़सल बीमा, स्थापना, ग्रामीण बैंकों एवं किसानों को बहुत कम ब्याज दर पर ऋण सुविधाएँ प्रदान करने के लिए ग्रामीण बैंकों एवं सहकारी समितियों की स्थापना जैसे कुछ कदम उठाए गए थे। अब किसानों को भारत सरकार द्वारा कई अन्य योजनाएँ जैसे किसान क्रेडिट कार्ड यानी केसीसी, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना यानी पीएआईएस प्रदान की जाती है। आकाशवाणी और दूरदर्शन पर किसानों हेतु जानकारी प्रदान करने के लिए मौसम पूर्वानुमान रिपोर्ट और विशेष कार्यक्रम भी प्रसारित किए जाते हैं। स्वतंत्रता के बाद विनोबा भावे से प्रेरित श्री वी रामचंद्र रेड्डी नाम के एक व्यक्ति ने 80 भूमिहीन किसानों को उनके आर्थिक कल्याण के लिए अपनी 80 एकड़ भूमि दान कर दी। इसे भूदान के नाम से जाना जाता है। कृषि देश के सकल घरेलू उत्पाद में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। भारतीय सकल घरेलू उत्पाद में कृषि विकास का प्रतिशत वर्ष दर वर्ष घटता जा रहा है। सरकार निरंतर कृषि के आधुनिकीकरण के विषय में विचार कर रही है। इन चरणों के अंतर्गत सरकार ने कुछ अनुसंधान संस्थानों, कृषि विश्वविद्यालयों, पशु प्रजनन केंद्रों, बागवानी विकास केंद्रों आदि की स्थापना की है। खाद्य सुरक्षा भोजन लोगों की एक आधारभूत आवश्यकता है। यह दैनिक गतिविधियाँ संपन्न करने के लिए ऊर्जा प्रदान करता है। जिन लोगों को भोजन नहीं मिलता, उन्हें खाद्य सुरक्षा का अभाव है। इन लोगों में से अधिकतर आर्थिक रूप से कम विकसित राज्यों से संबंधित हैं। सभी लोगों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा प्रणाली की रचना की। इसके दो घटक हैं, एक बफर स्टॉक और दो सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी पीडीएस।
फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया यानी एफसीआई सरकार द्वारा घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्यों यानी एमएसपी पर किसानों से खाद्यान्न की अधिक प्राप्ति एवं उसके भंडारण की व्यवस्था करती है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों के निर्धन लोगों के लिए सहायकी प्रदान किए गए मूल्य पर खाद्यान्नों का वितरण सार्वजनिक वितरण प्रणाली द्वारा किया जाता है। सरकार किसानों को वित्तीय लाभ प्रदान करने के लिए कृषि उपकरणों, उर्वरकों, जल और विद्युत पर सहायकी प्रदान करती है। हरियाणा और पंजाब जैसे कुछ राज्यों में गेहूँ और धान की फ़सलों और उन पर प्राप्त होने वाले न्यूनतम समर्थन मूल्यों के लिए ही अधिक उगाया जा रहा है। हमारे समाज में उपभोक्ताओं को गरीबी रेखा से नीचे यानी बीपीएल और गरीबी रेखा से ऊपर यानी एपीएल में वर्गीकृत किया जाता है। बीपीएल परिवारों से संबंधित कुछ उपभोक्ताओं को वास्तव में उनका हक नहीं मिल पा रहा है। यदि सरकार उपयुक्त कृषि अवसंरचना ऋणों की सुविधा उपलब्ध कराती है और फ़सल उत्पादन बढ़ाने के लिए नई प्रौद्योगिकी के प्रयोग को बढ़ावा देती है और खाद्यान्नों के उचित भंडारण की व्यवस्था करती है तो प्रत्येक जिला और ब्लॉक को खाद्यान्नों के पैदावार में आत्मनिर्भर बनाया जा सकता है। क्योंकि जनसंख्या बढ़ाई जा रही है और लोग कृषिगत भूमि का उपयोग शहरीकरण के प्रयोजनों के लिए कर रहे हैं, इससे भविष्य में गंभीर समस्या उत्पन्न होगी। बड़े किसान जल गहन फ़सलों का उत्पादन करने के लिए अधिक से अधिक भूजल निकालने हेतु नलकूपों का अत्यधिक उपयोग करने के लिए निःशुल्क विद्युत का दुरुपयोग कर रहे हैं। कृषि पर वैश्वीकरण का प्रभाव। वैश्वीकरण इस विश्व के लिए नया नहीं है, भले ही यह ब्रिटिश काल में किया गया था। भारत में मसाले और कपास उगाए जाते थे और ब्रिटेन को उनका निर्यात किया जाता था। बीसवीं शताब्दी के बाद वैश्वीकरण के अंतर्गत भारतीय किसानों को विदेशी बाज़ार में सबसे कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा, क्योंकि विदेशी राष्ट्रों ने अपने किसानों को उच्च सहायकी प्रदान की। कृषि को बेहतर बनाने के लिए जैसे जननिक इंजीनियरी, जीन संशोधित बीजों, कार्बनिक कृषि, जैव उर्वरकों तथा जैव पीड़कनाशियों जैसी उन्नत प्रौद्योगिकियों एवं उन्नत कृषि औजारों का उपयोग किया जाना चाहिए।
सारांश। हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएँ। भारत के विभिन्न भागों में आदिम निर्वाह कृषि, गहन निर्वाह कृषि एवं वाणिज्यिक कृषि जैसी विभिन्न प्रकार की कृषि प्रचलित है। रोपण एक विशेष प्रकार की वाणिज्यिक कृषि है, जिसमें एक ही फ़सल विशाल क्षेत्रफल में उगाई जाती है। भारत में तीन शस्य ऋतुएँ हैं, रबी, खरीफ और जायद। चावल, गेहूँ, बाजरा, दालें, चाय, गन्ना, कपास और तिलहन भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उगाई जाने वाली प्रमुख फ़सलें हैं। गन्ना, तिलहन, चाय, कॉफ़ी बागवानी फ़सलें हैं जो भारत में उगाए जाने वाले खाद्यान्नों के अतिरिक्त अन्य खाद्य फ़सलों के उदाहरण हैं। रबर, फाइबर, कपास और जूट जैसी कुछ गैर खाद्य फ़सलों की भी भारत में खेती की जाती है। स्वतंत्रता के बाद सरकार द्वारा सामूहिकीकरण, लगान, जोतों की चकबंदी, सहकारिता और जमींदारी समाप्त करने जैसे कुछ कदम उठाए गए। कृषि की बेहतरी के लिए प्राकृतिक आपदाओं के विरुद्ध फ़सल बीमा, ग्रामीण बैंकों की स्थापना और बहुत कम ब्याज दर पर किसानों को ऋण उपलब्ध करने के लिए सहकारी समितियाँ बनाने जैसे कुछ कदम उठाए गए। अब भारत सरकार द्वारा किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना प्रदान की जाती है। भारतीय सकल घरेलू उत्पाद में कृषि वृद्धि का प्रतिशत वर्ष दर वर्ष घटता जा रहा है। सरकार द्वारा कृषि का आधुनिकीकरण करने कुछ अनुसंधान केंद्रों, कृषि विश्वविद्यालयों, पशु प्रजनन केंद्रों, बागवानी विकास केंद्रों आदि की स्थापना की गई। जिन लोगों को भोजन नहीं मिलता, वे खाद्य सुरक्षा की कमी का सामना कर रहे हैं। सभी लोगों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा प्रणाली तैयार की, जिसमें दो अवयव हैं। एक, बफर स्टॉक, दो, सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस।